Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आप सब के लिए 45 डेज हार्ड चैलेंज GD के लिए खासकर आज का वीडियो होगा, ठीक है ना, डे वन होगा आज, और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़, और ये प्रूफ खुद आपको पता चलेगी इतने क्यों मैं बोल रहा था आपके मॉक टेस्ट के लगा कर, ठीक है ना। देखो सबसे पहले बात करते हैं मॉक टेस्ट को, ठीक है ना। बहुत सारे भाइयों को एक डेढ़ महीने से पहले से बोला था कि आपको मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी है, उसके एनालिसिस करना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब सिस्टम क्या हो गया, ठीक है ना, मेरे मैथ्स में आते थे अट्ठारह नंबर, बारह नंबर, पंद्रह नंबर, बीस नंबर, ठीक है ना। मानता हूँ कुछ कुछ चैप्टर मेरे कंप्लीट नहीं थे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अब जो मॉक टेस्ट लगाता हूँ तो हर एक पेपर कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, चौंतीस नंबर, छत्तीस नंबर, सैंतीस पॉइंट पाँच नंबर, ठीक है ना, ऐसे ऐसे नंबर आते हैं। रीज़न क्या है उसका? अब देखो सिस्टम क्या बताता हूँ आप सबको। मैं पहले ही बोला था कि मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, ठीक है ना। आज तक मेरे स्कोर ना कभी अस्सी, पचासी, नब्बे, जब बीस मॉक टेस्ट पहले मेरे ये हाल थे, ठीक है ना, अस्सी, पचासी, नब्बे ऐसे थे। लेकिन मैंने एनालिसिस किया, ठीक है ना, एनालिसिस करने के बाद मेरा मॉक स्कोर वन थर्टी हो गया, ठीक है ना। कल के मॉक में मेरे मॉक के स्कोर में वन थर्टी आया, ठीक है ना। और ऐसा नहीं था शिफ्ट हार्ड शिफ्ट था, फिर भी मेरे वन थर्टी आया। रीज़न क्या? रीज़न आपका सिंपलेस्ट है मेरे भाई, सिंपल है। मॉक टेस्ट आपको रेगुलर लगाना है, तभी आप टाइम को मैनेज कर पाओगे, एनालिसिस कर पाओगे, कैलकुलेशन पे कितना टाइम देना है वो कर पाओगे, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। तो ये चीज़ स्क्रीनशॉट लगा के दूंगा मैं, ताकि आप देख लेना मेरे स्कोर कितने आए, वन थर्टी आया, ठीक है ना, उस टेस्ट में। और आप सबका भी मार्क्स बढ़ सकते हैं यार, मेरे भी साठ, सत्तर, अस्सी ऐसे ही आते थे, लेकिन उस चीज़ को बार बार रिपीटेशन कहने का अर्थ आता है कि लगातार मॉक टेस्ट लगाओगे मेरे भाई, स्कोर और ऑब्वियस सी बात है बूस्ट होगा ही, कोई रोक ही नहीं सकता ना आप रोक सकते, ठीक है ना। ऐसा सिचुएशन बना लो ना मेरे भाई, ऐसा लगातार प्रैक्टिस करो इतने कि ज़बरदस्त होता है, ठीक है ना। एक सौ एक वन थर्टी से नीचे बात ही नहीं करनी है। देखो बहुत सारे स्टेट का कम जाता है, लेकिन हम यूपी, बिहार, राजस्थान, ठीक है ना, ये और दिल्ली, ये सब का कटअप तो पता ही आपको कितना हाई जाता है। तो इस वजह से हम अपना टारगेट वन थर्टी प्लस रखोगे, कैसा भी किसी भी सिचुएशन में आप मेरिट आउट नहीं होगे, आसानी से हो जाएगा आपका, समझ गए। तो इसलिए टारगेट आपका क्या है, आपने टारगेट कंप्लीट किया कि नहीं, ये कल मुझे जैसे ही आप सब मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करोगे, स्कोर कमेंट सेक्शन के नीचे बताना और कितने कितने आ रहे हैं वो भी बताना, ठीक है ना। तो देखो अपना क्या है फंडा, ठीक है ना, सिंपल सा लॉजिक भाई, पता हो रियल में कुछ नहीं करना, सिंपल सा एक मॉक टेस्ट लगाना है पी वाई क्यू वाला, कुछ भी मत लगाओ, नहीं लगाना वाला नहीं लगाओ, लेकिन पी वाई क्यू आपको लगाना है, ठीक है ना। अगर मॉक टेस्ट में आपके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो घबराना नहीं है, सबसे पहले उसको एनालिसिस करना है, उसको अंडरस्टैंडिंग करना है कि आखिर क्या हो रहा है, ठीक है ना। देखो सिलेबस जो है ना लिमिटेड है मेरे भाई, ठीक है ना, उसी से बार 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 क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ये चीज़ आप जानते होगे और आपको ये चीज़ पता भी होगा। तो इसलिए बोलता हूँ ना, ज़्यादा ना दिमाग लाने की कोशिश करो बस, ठीक है ना। ज़्यादा पैनिक मत हो किसी चीज़ की भाई मार्क्स नहीं बढ़े तो क्या करें, ठीक है ना। तो देखो एक तो ये फंडा है, ठीक है ना, मॉक एनालिसिस करके कंप्लीट कर दो। और जिस जहाँ पे जिस कॉन्सेप्ट पे आपके क्वेश्चन फंसे ना, जैसे ही फंसे, मान लो इस चीज़ पे फंस गया आपका, करो क्या भाई, सीधा सीधा करो, धराधर धराधर उस पर दस क्वेश्चन उसी टाइप के लगा डालो। ऐसे उस टाइप का भी रिवीजन हो जाएगा और नए क्वेश्चन आएंगे उसका भी एनालिसिस अच्छे तरीके से हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ऐसे आपके स्कोर धीरे धीरे अपने आप बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। और देखो रियल बोलूँ ना, रियल बोलूँ मेरे भाई, मेरे मेरे ना जो लिटरेचर सब्जेक्ट है मैं इंग्लिश देता हूँ तो उसमें मेरे वही अट्ठाईस तीस नंबर आ रहा है, ठीक है ना। उसमें थोड़े से मुझे स्कोर बढ़ानी पड़ेगी, अगर उसको बढ़ा दिया तो फिर वन फोर्टी प्लस भी मेरा मार्क्स ईजिली हो जाएंगे, ठीक है ना, ईजिली हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए उसको भी थोड़ा सा ठीक करने की कोशिश जारी है, ठीक है ना। थोड़े थोड़े नए नए से वर्ड आते हैं जिसकी वजह से कभी सीनोनिम में, कभी वर्ड्स, कभी वन वर्ड में फंस जाता हूँ, तो वो सब देखने पड़ेंगे, देखेंगे, चेंज करेंगे, ठीक है ना। तो यही अपना टारगेट है मेरे भाई, आपको भी यही टारगेट होना चाहिए सबसे पहले, सबसे इंपॉर्टेंट कि देखो बाकी सब चीज़ छोड़ के ना मॉक टेस्ट सबसे पहले सुबह उठ के दे दो, ठीक है ना। उसके बाद जितने एनालिसिस कर लो, फिर जो जो सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट को पढ़ो, लेक्चर है तो लेक्चर अटेंड करो, ताकि आपका मॉक टेस्ट भी कंप्लीट हो जाए, साथ ही साथ आपका पी वाई क्यू का एनालिसिस भी हो जाए और आपका प्रैक्टिस हो जाए। और जो चैप्टर नहीं कंप्लीट है उसको लेक्चर भी लगा डालो, ठीक है ना। थोड़े से तो एक्स्ट्रा एफर्ट डालने पड़ेंगे क्योंकि एग्जाम का टाइम है, फैब में आपका एग्जाम है, तो करने पड़ेंगे मेरे भाई, ठीक है। तो ये सब बातें आपको करना ही पड़ेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है, कंसिस्टेंट रहो मेरे भाई, ठीक है ना। आज कर लिए कल नहीं करें, परसों करते आज मन नहीं कर रहा, आज मार्क्स कम आ रहा है, ये सब बहाना नहीं चलेगा, फिर सिलेक्शन भी नहीं होगा आपका, समझ गए। तो आज का कल कल पे मत छोड़ो, कल का कल, आज का काम आज ही करो, कल पे मत छोड़ो, ठीक है ना। और याद रखना, अगर आप जैसे ही कल पे कोई काम छोड़ते तो फिर कल कभी होगा नहीं, अगर काम कंप्लीट होगा नहीं, समझ गए। मानता हूँ बहुत सारे भाइयों को आलसी आती, ठंड है ये है, लेकिन फिर भी आपको लगे रहना है, ठीक है ना। डटे रहोगे जीते जाओगे, समझ गए। और याद रखना, ये मत सोचना कि अगली वैकेंसी 2025 में भी नवंबर में आने वाली है, उतने बैक जाने से अच्छा है ना खुद को अभी ही इतना झोंक दो कि आपको की कोई प्रॉब्लम ही ना हो, समझो। खुद को झोंक दो ना मेरा भाई, अभी ही झोंक क्यों नहीं देते, बाद की बाद में सोचेंगे, अभी का काम अभी करेंगे, ठीक है ना। फैब में एग्जाम है, चालीस से पैंतालीस दिन है, आसानी से अचीव कर सकते हो अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, कर लोगे मेरे भाई। नहीं भी अच्छी है तो लगातार प्रैक्टिस से कर सकते हो, ठीक है। तो ये डे वन था, डे वन में आपके सारे टारगेट कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है ना। मॉक टेस्ट का स्पेशल टारगेट था, वो कंप्लीट होना चाहिए। 45 डेज चैलेंज लेना है भाई, हमें तो 45 के 45 दिन मॉक लगातार हर दिन देने हैं। उसके बाद अगर कोई टाइप आपके क्वेश्चन छूट जाएगा ना, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, तब पता चलेगा भैया कुछ छूटा ही नहीं, एग्जाम में भी फोड़ के आओगे, ठीक है ना, समझ गए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
बात अगर वर्दी की है ना तो मेहनत रात नहीं दिन रात करेंगे, समझ गए, लेकिन वर्दी पहन कर रहेंगे। जय हिंद।